हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार, आप सभी का आपके हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप, और उम्मीद करेंगे कि आप लोग अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। आज मैं फिर से मेट्रो के ऊपर बात करूंगा और भारत के सभी विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं। अगर आपके पास एक अच्छी खासी क्वालिफिकेशन है तो आज की भर्ती यूपी मेट्रो पे देख सकते हैं। कल मैंने एक और मे, मेट्रो के ऊपर ही, railway मेट्रो के ऊपर जारी किया था एक और विज्ञापन, यानी कि वीडियो बनाया था। अगर आपने उसमें आवेदन नहीं किया तो वो कर सकते हैं, अगर उसको अभी भी आपने देखा नहीं है तो आप जाके देख सकते हैं, क्योंकि वो कराची मेट्रो से निकली हुई वैकेंसी थी, उसमें आईटीआई वाले विद्यार्थियों की डिमांड की गई थी, अगर खासकर आप अगर मेट्रो की तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए आज की इस वैकेंसी के ऊपर बात करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, ये ऑफिशियली साइट है Uttar Pradesh metro rail corporate of limited के ऊपर। यहीं से मैं विज्ञापन की बात करूंगा, यहीं से अपन इसके आवेदन के बारे में बात करेंगे और कितनी पोस्ट निकली हुई है और किस लेवल की पोस्ट निकली हुई है। क्या एक नया विद्यार्थी आवेदन कर सकता है? अगर नया विद्यार्थी आवेदन कर सकता है उसका क्या प्रोसेसर होगा नौकरी पाने का, ये भी चीज़ें अपन क्लियर करेंगे। इसके कई ऐसे विज्ञापन हैं, जैसे मैं बात करूं तो यहाँ पे देखें अपन तो इसके अलग-अलग विज्ञापन यहाँ पे दे रखे हैं, जिसमें आप लोग आवेदन करेंगे और आप लोग खुद उसकी इंक्वायरी लेंगे। क्योंकि अगर आप इंक्वायरी लेते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं ले पा रहे तो मैं यहाँ पे पूरी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो ये देखिएगा, एक विज्ञापन ये है चीफ इंजीनियरिंग का, दूसरा विज्ञापन चीफ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट से निकली हुई वैकेंसीज है और एक एचआर असिस्टेंट की वैकेंसीज यहाँ पे दे रखी है। तो ऐसे कई अन्य पद हैं जिसमें आप लोग और मैं अपन आवेदन करेंगे, सभी इसमें आवेदन करते हैं। देखते हैं आगे इसका क्या सिलेक्शन रहने वाला है, क्या प्रोसेसर रहने वाला है, तो इन सारी चीज़ों की बात अपन विज्ञापन के साथ करते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसके क्लिक किया और विज्ञापन आप लोगों को यहाँ पे देखिएगा ऐसे दो अलग-अलग विज्ञापन मिलेंगे। यहाँ पे देखिएगा विज्ञापन की डेट की मैं पहले बात करूँ तो यहाँ पे देखें तो ये 14 मार्च को जारी हुआ था विज्ञापन और इसे कहा गया है कि इसकी अंतिम तारीख 28 मार्च होगी। 28 मार्च से पहले पहले आप लोगों को फॉर्म भरना होगा। ये छोटी सी डिटेल है और छोटी सी डिटेल में ये जानकारी मिली हुई है। उम्मीद करेंगे कि आपको डेट का इशू खत्म हो चुका होगा। अब मैं सीधा क्वालिफिकेशन के ऊपर लेके चलता हूँ। तो यहाँ पे देखें Uttar Pradesh metro rail corporate यानी कि U P P, U P M R C की रिक्वायरमेंट है और इसमें चीफ, चीफ इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल और एचआर और कैसे कई ऐसे अन्य पद है जिसमें लगा पाएंगे। सीधा अपन बात करते हैं पोस्ट के बारे में और क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पे देखें पद है चीफ इंजीनियरिंग की वैकेंसीज है, दो पोस्टों पे आवेदन होगा। इसमें डिप्लोमा वाले विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सो ये वाले विद्यार्थी ही इसमें अप्लाई कर पाएंगे। जिसके पास इंजीनियरिंग की क्वालिफिकेशन है वो इसमें ज़रूर लगा सकता है। जबकि अपन बात करें तो सैलरी के बारे में, तो सैलरी यहाँ पे काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। और इसमें एक चीज़ और क्लियर कर देता हूँ आप लोगों के लिए, इसमें दो पोस्ट हैं चीफ इंजीनियरिंग की और एग्ज़ाम नहीं देनी होगी, बिल्कुल मेरिट लिस्ट के या फिर इंटरव्यू के आधार पर सिलेक्शन होगा। अगर आपका जितना आपके पास एक्सपीरियंस है उसका बेनिफिट यहाँ पे ले सकते हैं, क्योंकि ये कुछ पोस्टें हैं और अधिकारी जैसी पोस्टें हैं, तो इसमें एग्ज़ाम नहीं होगी, इंटरव्यू होगा। आगे देखते हैं, अगर ये चीज़ भी मैं क्लियर कर दूँ आप लोगों का एग्जाम होगा नहीं होगा तो वो भी अपने यहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा सैलरी के बारे में, तो दो लाख रुपए, एक लाख रुपए आप लोगों को सैलरी मिलेगी लेवल फोर्टीन के अनुसार, यानी कि सैंतीस हज़ार से सड़सठ हज़ार और ग्रेड पे के अनुसार बात करें तो ये सैलरी आपकी रहने वाली है। जबकि अपन आयु सीमा की बात करते हैं तो यहाँ पे आयु सीमा के लिए आप लोगों को करीबन अट्ठारह साल के तो हो ही चुके हैं और इससे अधिकतम के विद्यार्थी या मिनिमम इतने विद्यार्थी ही अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें अब जो एक्सपीरियंस है वही होगा जिसके पास एक्सपीरियंस जो डिपार्टमेंट का मेंबर होगा या फिर कहीं और मेट्रो से काम कर चुका होगा, वही विद्यार्थी, वही लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। क्योंकि इतनी बड़ी तो क्वालिफिकेशन स्टूडेंट के पास मिलेगी पर उनके पास एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा, इस तरह की चीज़ें नहीं मिल पाएगी, तो इसलिए इसका डिपार्टमेंट वाले विद्या डिपार्टमेंट वाले लोग ही अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि इसमें एक्सपीरियंस भी काफ़ी लंबा मांगे गया है। railway के अंदर कहीं भी किसी भी डिपार्टमेंट में अगर railway का एक्सपीरियंस है तो भी आप लोग लगा सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस वगैरह की बात करें, आवेदन की बात करें तो बिल्कुल ऑनलाइन होगा और ऑनलाइन ही सबमिट कराना होगा। अगर आप ऑफलाइन फॉर्म सबमिट कराते हैं तो इस तरीके का फॉर्म आप लोगों को सबमिट करना होगा। तो दोस्तों एक छोटी सी जानकारी दी है और उम्मीद करेंगे कि ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर कोई किसी प्रकार का डाउट आपके मन में रह गया हो तो आप हमें पर्सनली कमेंट कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश मेट्रो रेल कारपोरेट में छोटा सा विज्ञापन, अगर इसकी कभी और बड़ी वैकेंसी आएगी तो मैं ज़रूर अपडेट दूंगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। आज का इतना ही, अगले वैकेंसी के साथ फिर एक और नई वीडियो की शुरुआत करेंगे। Thank you, जय हिंद।